हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ ठीक ही होंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है FIRE Extinguisher. मैंने इसके पिछले वीडियो में आपको बताया था कि मैं नेक्स्ट वीडियो में FIRE Extinguisher लेके आऊँगा। और आपने मेरा पहला पिछला वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक मैं दे दूँगा, तो आप वहाँ जाके देख लें, ठीक है। जो थर्ड पार्ट है तभी ये समझ में आएगा आपको। और थ्योरी है तो थ्योरी तो आपको बिल्कुल ही बेसिक से मतलब कंटिन्यू पढ़ना होगा, तभी आपको थ्योरी समझ में आएगा, है ना, वरना थ्योरी ऊपर से निकलती है। तो थ्योरी को हमको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, ठीक है। इसमें थ्योरी में बीच में ही जो पॉइंट होते हैं वही इम्पोर्टेंट होते हैं, है ना। तो हमको ये ध्यान में रखना है कि बिना स्किप किए हुए देखना है हमें, ठीक है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं। तो हेडिंग तो आपने देख ही लिया होगा, FIRE Extinguisher, ठीक है। तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले FIRE Extinguisher क्या होता है। FIRE Extinguisher मैंने आपको बताया था कि FIRE Extinguisher को हिंदी में अग्निशमन यंत्र बोलते हैं। अग्निशमन मतलब जो आग को बुझा दे, ठीक है, उसको बोलते हैं FIRE Extinguisher. इंग्लिश में FIRE Extinguisher, हिंदी में अग्निशमन यंत्र, ठीक है। तो इसके हम परिचय में पढ़ लेते हैं पहले थोड़ा सा। यह एक प्रकार का उपकरण है जो प्राय शंकु के आकार, ये मेन चीज़ है हमारी, शंकु के आकार, शंकु के आकार का होता है, ठीक है। हम्म, ठीक है, शंकु के आकार का होता है। यह लोहे का बनाया जाता है। इसका जो सिलेंडर होता है ये लोहे का बनाया जाता है बोल रहा है, लेकिन लोहे में कौन सा लोहा, तो इसको हम माइल्ड स्टील से बनाते हैं, ठीक है। M S, M S mild steel से बनाया जाता है, ठीक है। इसके प्रकार के अनुसार इसमें गैसों या केमिकल भर दिए जाते हैं जिनसे आग को बुझाया जा सकता है। इसको वर्कशॉप में निश्चित स्थान पर लटका दिया जाता है, ठीक है। आवश्यकता पड़ने पर आग बुझाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है, ठीक है। ये तो आपने देखा ही होगा वर्कशॉप में, या हम कहीं भी जाते हैं, जैसे कि पेट्रोल पंप जहाँ आग लगने के खतरे होते हैं, वहाँ पे हम FIRE Extinguisher एक निश्चित स्थान पर टांग देते हैं। गाड़ियों में भी रखा, गाड़ियों में भी टंगा होता है, साइड में कॉर्नर में देखा होगा आपने। तो FIRE Extinguisher आपको देखने को मिल जाएंगे कई सारी जगह, ठीक है। तो हमारा सबसे पहले आता है soda acid Extinguisher.
इसके प्रकार पढ़ लेते हैं, टाइप्स पढ़ लेते हैं कितने प्रकार के होते हैं। तो हम सबसे पहले जो हमारी बलबीर सिंह के अकॉर्डिंग जो है उसमें बलबीर सिंह में चार ही दिए हुए हैं, तो ठीक है, हम उसके अकॉर्डिंग पढ़ेंगे, क्योंकि जो एग्ज़ाम जो पेपर बनते हैं वो बुक से ही बनते हैं, ठीक है। हवा हवाई कुछ भी बोलने से कोई मतलब नहीं है, क्योंकि एग्जामिनर जो होता है वो पेपर बुक से ही बनाता है और बुक बुक में जो लिखा है वही वो सही भी करता है, ठीक है। तो इसीलिए हम अपनी बलबीर सिंह को बेसिक मान के पढ़ेंगे, ठीक है। तो उसमें सबसे पहला आता है soda acid extinguisher. Soda acid extinguisher grade A में आता है, इस पर ग्रेड ए लिखा रहता है, ठीक है, इस पर ग्रेड ए लिखा रहता है। इसका जो सिलेंडर होता है कुछ इस टाइप का, ठीक है, कुछ इस टाइप का कोनिकल शेप में, ठीक है। तो इस पे ना, इस पे सर्किल में इस पे ना ए बना होगा, ठीक है, ए टाइप की आग, ए टाइप की आग होती है वो हमारी कार्बोनेशियस फायर होती है, ठीक है। तो उसको तो उसके लिए ये हमारा जो A type extinguisher soda acid extinguisher है उस पर ए लिखा रहता है, ठीक है। और इसका मुंह, इसका एग्जाम में ये भी पूछ लेते हैं कि इसका मुंह का शेप कैसा होता है, कॉनिकल क्यों होता है। तो कॉनिकल इसलिए होता है क्योंकि जो कॉनिकल शेप है, जैसे ये कॉनिकल शेप मैंने बनाया मान के चलो, तो इसमें क्या है, जो प्रेशर प्रेशर से जो गैस भरी होगी, तो जो प्रेशर जो गैस जो निकलेगी वो कम डाया हो जाएगा ऊपर आके, इधर इधर उसका छोटा सा मुंह हो जाएगा, है ना। तो ये प्रेशर को बढ़ा देती है, ठीक है, इसीलिए इसका जो डाया हम कम करते हैं ये प्रेशर को बढ़ाने के लिए करते हैं, ठीक है। तो अगर ऑप्शन में प्रेशर बढ़ाना हो तो ऑप्शन वो टिक हो जाएगा, ठीक है। और इसमें इसमें और तो ज़्यादा कुछ नहीं है, यही चीज़ है कि जल्दी से आग को कंट्रोल कर लेता है, क्योंकि ये हमारा प्रेशर से जो निकलेगी आग तो उसको जल्दी से बुझा देगा। अब इसके हेडिंग में पढ़ लेते हैं, इसमें क्या लिखा है, इस प्रकार के Extinguisher का प्रयोग कार्बोनेशियस फायर, कार्बोनेशियस फायर वही हमारी लकड़ी वाली आग होती है, ठीक है, उसको बुझाने के लिए किया जाता है। <clears throat> और इलेक्ट्रिकल या oil fire, इसमें क्या लिखा है, इलेक्ट्रिकल या oil fire पर प्रयोग में नहीं लाना चाहिए, ठीक है। इसको हम सिर्फ लकड़ी वाली सूखी आग में ही प्रयोग में ला सकते हैं, ठीक है। और उसको पहचानने का तरीका क्या है, सीधा सौ एम एम का इस पर हाथ, पीले रंग का हाथ, मतलब लकड़ी वाली आग होती है जो हमारे चूल्हे की आग जलती है तो उसका रंग कैसा होता है, येलो टाइप का होता है, ठीक है। तो उसमें पीले रंग का हाथ बना दिया जाता है। जैसे कि हमारे जो वर्कर होते हैं, कुछ स्किल्ड वर्कर होते हैं, कुछ नॉन स्किल्ड होते हैं, मतलब बोला जाए कि कुछ स्किल्ड मतलब पढ़े लिखे होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो अनपढ़ उसमें आते हैं श्रेणी में, उसमें उनका जो पुराने लोग होते थे तो पहले वो बिना पढ़े ही जॉब करते थे, उनको कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रख लिया जाता था। तो वो पीले रंग का हाथ देख के पहचान जाएगी कि हाँ ये पीला पीला है, तो हो सकता है यही, उसको अचानक में यही दिखेगा कि ये पीला पीला है, आग का रंग भी पीला है, तो वो यही उठा के लेके जाएगा और यूज़ कर देगा, ठीक है। तो इसीलिए इस पर पीले रंग का हाथ बनाया जाता है सौ एम एम का, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पे आते हैं हम, नेक्स्ट है हमारा फोम fire Extinguisher.
तो फोम FIRE Extinguisher किसमें आता है? फोम FIRE Extinguisher आता है ग्रेड बी में, ठीक है। तो इसके ऊपर भी ग्रेड, जैसे कि इस पे ए बना था, इसी जगह सेम इस पे बी बना होगा। और इसमें एक ध्यान रखने वाली चीज़ क्या होती है, इसमें ना दो सिलेंडर होते हैं। मतलब दो सिलेंडर कैसे होते हैं, एक के एक के अंदर एक सिलेंडर होता है। जैसे कि मैं यहाँ बना के कोशिश करता हूँ, ये हमारा एक सिलेंडर हो गया, ठीक है, ये हमारा मान के चलो एक सिलेंडर हो गया। अब इसके अंदर ही एक और सिलेंडर होता है, इसके अंदर ही एक और सिलेंडर होता है, ठीक है। तो इसमें दो टाइप, दो सिलेंडर होते हैं। तो बाहर वाले में जो गैस भरी जाती है, बाहर वाले में भरी जाती है सोडियम बाइकार्बोनेट, यहाँ इसमें बाहर वाला जो है इसमें भरी जाती है सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाई, अब मैं इधर टाइप लिख के कोशिश करता हूँ, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है, ये सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम से आता जाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट। अच्छा, इसका इम्पोर्टेंट चीज़ इसमें एक ये है कि इसका सोडियम बाई, इसमें इसका सूत्र होता है, सूत्र भी आप लिख लें, ठीक है। इसमें सूत्र होता है N A H, N A H C O three, ठीक है, इसका ये सूत्र होता है। और इसके जो अंदर वाला सिलेंडर होता है, इसका जो अंदर वाला सिलेंडर होता है, ये वाला, ये दिख रहा है ना आपको, ये ये वाला सिलेंडर, इसमें भरी जाती है एल्यूमिनियम सल्फेट, ठीक है, एल्यूमिनियम सल्फेट इसमें भरी जाती है। इसका भी सूत्र होता है A L two S O three, A L two S O three, इसमें ये भरी जाती है, ठीक है। तो जब ये दोनों, जब ये दोनों आपस में जो, जैसे ये सो, ये सो, सोडियम बाइकार्बोनेट है जो हमारा, ये थाबू सोडा आता है। थाबू सोडा जो होता है वो क्या है, सोडा, सोडा एक मतलब बोल दीजिए कि जो ये सोडा जो एक झाग के रूप में निकलता है, ठीक है। तो एल्यूमिनियम सल्फेट जो होता है यह क्या करता है, यह इसको घोलने का काम करता है, ठीक है। मतलब ये जब ये दोनों निकलते हैं आपस में तो एक झाग टाइप का निकलता है। तो जो झाग टाइप का निकलता है तो ये क्या है कि ये जो आग होती है हमारी, ऑयली आग होती है, जो oil fire, ऑयल वाली आग होती है, तो क्या होता है इसमें जो एक मतलब फॉर्म टाइप का, मतलब एक फसूका टाइप का जो बन के दोनों जब एक साथ निकलेंगे तो ये क्या होता है, मिक्स होके निकलते हैं, तो एक फॉर्म टाइप का निकलता है हमारा। जैसे हमने देखा होगा शादी में जो हमारा होता है ना, बारातियों बारातियों के ऊपर उसको स्प्रे मारते हैं, तो उसी तरह से एक झाग के रूप में ये बाहर निकलता है। तो क्या होता है, ये ऑयल के ऊपर बैठ जाता है, क्योंकि आपने देखा वो फसूकर हल्का होता है, ऑयल भारी होता है, ठीक है। तो ऑयल के हिसाब से ये हल्का होता है, तो ये उसके ऊपर एक लेयर बना लेता है, ऊपर बैठ जाता है, परत चढ़ जाती है, तो उसके क्या है कि ये ऑक्सीजन को अपसेंट कर देता है, ठीक है। तो हमारी ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है, तो आग हमारी बुझना स्टार्ट हो जा बुझ जाती है, ठीक है।
इसमें और कुछ नहीं है, बस इतने ही याद रखने वाली चीज़ है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं, इस, इस पे आते हैं C T C extinguisher. C T C extinguisher, C T C extinguisher इसका मैंने आपको कल भी बताया था कि C T C extinguisher, C T C का फुल फॉर्म है कार्बन टेट्रा क्लोराइड, ठीक है। और इसका सूत्र भी याद रख लीजिए आप, इसका सूत्र है सी सी एल फोर, मैंने इधर डाला हुआ है सी सी एल फोर ये, ठीक है, सी सी एल फोर इसका ये सूत्र है। इस अब और इसमें और इसमें सबसे एक मेन चीज़ है, क्या चीज़ है कि इसका जो सिलेंडर होता है, इसका जो सिलेंडर, बाकी सिलेंडर मैंने बताए थे लोहे के यानी कि माइल्ड स्टील के बनाए जाते हैं, और इसका जो सिलेंडर होता है ये सिलेंडर पीतल का बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है पीतल का, इसका भी रीज़न है, क्योंकि जो इसमें केमिकल भरा जाता है वो क्रिया ना कर ले, ठीक है, वो लोहे से क्रिया कर लेता है, जो इसमें केमिकल भरा जाता है वो लोहे से क्रिया ना कर ले, इसीलिए इसको पीतल का बना दिया पीतल का बना देते हैं, ठीक है। <clears throat> और इसको इसके इसके ऊपर जो क्या होता है, इसके ऊपर स्टार में स्टार में डी बना होता है, बाकी का सर्किल में बना था, इसके स्टार में स्टार पे स्टार के अंदर जो है डी बना होता है, ये डी टाइप की आपको बुझाता है, ठीक है। इसकी हेडिंग हम पढ़ लेते हैं। इस प्रकार के Extinguisher का प्रयोग इलेक्ट्रिकल फायर के लिए, इलेक्ट्रिकल फायर मतलब बिजली वाली आग, बिजली वाली आग को ये बुझाता है, ठीक है। और जो सिलेंडर, जो ये हमारे सिलेंडर होते हैं, सारे सिलेंडर जो होते हैं, इनका जो जॉइंट होता है, जैसे कि ये जॉइंट होता है जो सीमलेस जॉइंट होता है। सीमलेस मतलब आपने अभी तो शायद अगर आपने पढ़ा होगा तो आपने सीमलेस जॉइंट ऐसे बोलते हैं, जैसे हमने ये देखा होगा बाल्टियों में, बाल्टियों में जॉइंट क्या होता है, वो जो बाल्टी सुधारने वाला आता है वो एक के ऊपर एक सीट रख देता है हमारी, कुछ इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से इधर वो रिवेट लगा देता है, है ना। तो ये एक के ऊपर एक ओवरलैप हो रही है ना, तो इसको बोलते हैं सीम जॉइंट, ठीक है। और सीमलेस जॉइंट क्या होती है, टक्कर जॉइंट जैसे हम बोलते हैं, जैसे टक्कर जॉइंट, जैसे कि एक ये ले लीजिए, ये हो गई, और एक ये हो गई हमारी टक्कर जॉइंट। इसको इसको इसके ये एक के ऊपर एक ओवरलैप नहीं है, तो इसी को बोलते हैं सीमलेस जॉइंट। जैसे ये दोनों हो गए और इधर हम इसको वेल्डिंग कर दें, ठीक है, ये हमारी हो गई वेल्डिंग, ये ये हमारी हो गई वेल्डिंग। तो ये सीमलेस जॉइंट है, जो ये वाला है, ये वाला, ये वाला हमारा सीमलेस जॉइंट है, ठीक है, और ये वाला हमारा सीम जॉइंट है, ठीक है, ये दोनों ही अलग अलग हैं। तो जो हमारे सिलेंडर बनाए जाते हैं वो इस जॉइंट से बनाए जाते हैं, ठीक है। ये याद रखने वाली चीज़ है कि पूछ लेता है एग्जाम में कि हमारे सिलेंडर जो जिस उससे बनाए जाते हैं तो उनका जॉइंट किस प्रकार का जॉइंट होता है, ठीक है। तो हमको याद रखना है सीमलेस जॉइंट होता है। और Fire Extinguisher का रंग भी आपको पता होगा रेड होता है, जैसे कि मैंने नीचे एक पिक डाला है, ये रहे सारे, ठीक है। उसके बाद हमें पढ़ना है Dry chemical.
Dry chemical extinguisher में क्या है, इसमें भी दो सिलेंडर होते हैं ड्राई केमिकल वाले में, ठीक है। ड्राई केमिकल वाले में भी दो सिलेंडर होते हैं। इसमें एक एक के अंदर एक भरा जाता है। ड्राई केमिकल में क्या होता है, अंदर ये इसको इसको इसके अंदर मैं बनाने की कोशिश करता हूँ। जैसे ये रहा हमारा, इसके अंदर भी दो सिलेंडर होते हैं। तो जो अंदर वाला सिलेंडर होता है इसमें इसमें सी ओ टू भरी जाती है, सी ओ टू, ठीक है, इसमें सी ओ टू भरी जाती है। सी ओ टू क्या, सी ओ टू क्या करती है, सी ओ टू और इसके जो अंदर वाला होता है इधर, इधर इसमें, इसमें पाउडर भरा होता है, इसमें पाउडर भरा होता है, इसमें जो हमारा अंदर वाले उसमें होता है तो पाउडर भरा होता है। तो क्या होता है, ये जब सी ओ टू निकलती है और पाउडर निकलता है साथ में, तो एक ये भी लेयर बना लेता है, ये भी ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को अपसेंट कर देता है आग में। तीन चीज़ से मिलकर आग हमारी बनती है, है ना। तो उसमें से ताप, ईंधन, ऑक्सीजन, तो ये क्या है, ऑक्सीजन को अपसेंट कर देता है, ठीक है। सभी चीज देखो, ये तीनों चीज़ों में से हम सिर्फ ऑक्सीजन को ही कंट्रोल कर सकते हैं, बाकी ताप और ईंधन को कंट्रोल हम नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसीलिए सब, सब सारे Extinguisher क्या काम कर रहे हैं, सारे Extinguisher हमारे आ, सिर्फ और सिर्फ किसको कंट्रोल कर रहे हैं, ऑक्सीजन को, ठीक है। तो इसमें यही है, इसमें अंदर वाले में सी ओ टू या सी ओ टू रहता है, ये आपको ध्यान रखना है। बाहर वाले में पाउडर भरा होता है, ड्राई केमिकल जो पाउडर होता है, ठीक है। और इसको हम कहाँ यूज़ करते हैं, गैस में, गैस फायर पे, मतलब जो, जो, जो गैस वाली आग होती है उस पर हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। इसमें भी लिखा होगा, इसमें हम पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। इसमें क्या लिखा है, इस प्रकार के Extinguisher का प्रयोग इलेक्ट्रिकल फायर पर किया जाता है। यह प्लंजर टाइप होता है। इसमें carbon dioxide, C O two, nitrogen gas एवं सोडियम बाइकार्बोनेट, इसका सूत्र भी मैंने मेंशन किया, पाउडर को बाहर निकाला जाता है। इसका इलेक्ट्रिकल में भी हम कर सकते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिकल में भी और गैस में भी हम कर सकते हैं इसका प्रयोग, ठीक है। और सी टी सी आपने हो गया। अच्छा, एक और आता है C O two. C O two वाला जो है इसमें बी और सी लिखा रहता है। इसका जो, जो मैंने अपने, अपने मन से इसको मेंशन किया है, इसके, इसका, इसका ग्रेड क्या होता है, बी और सी। इस पे, इसके ऊपर बी और सी बना होता है, मतलब B for boil, boil, boil से याद रखेंगे कि जो हमारी, जो हमारी टू टाइप वाली, बी टाइप वाली आग होती है फोम फायर, उसमें बॉयल मतलब जो होता है बॉयल, बॉइलिंग होता है उसमें, ठीक है। तो बी से वो हमारी B for B, B fire और सी फॉर गैस फायर, तो इस पर बी और सी, इसको हम दोनों पे प्रयोग कर सकते हैं सी ओ टू Extinguisher पे, ठीक है। बाकी और अगर आपने Extinguisher नहीं देखे हैं तो ये सारे नीचे Extinguisher हैं, आप देख सकते हैं। ये पाउडर, ये वाटर, ये फॉर्म, ये सी ओ टू वाला है, ठीक है, ये फॉर्म वाला है, इसको ही बड़े रूप में कर दिया शायद। ये बैट, बैट, बैट लिखा है, देखिए इस पर एक चीज़ है, एक चीज़ है इस पर बैट, ये ये लिखा हुआ है इस पर बैट। बैट बैट मीन्स आपको पता होगा सूखा होता है, तो ये Dry chemical वाला है, ठीक है। बाकी ये पाउडर, वाटर, वाटर, पाउडर और वाटर ये सब है। ये FIRE Extinguisher आपने देखे होंगे कुछ इस तरह से होते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा, ठीक है। अगर समझ में आया हो तो देखिए, मैं मैं कोई टीचर तो हूँ नहीं, मैं हूँ स्टूडेंट, मैं भी पढ़ रहा हूँ अभी, ठीक है। तो जितना मेरे को आता है मैं उस हिसाब से वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। कुछ थोड़ी बहुत है ना, कुछ मेरी भी रिवीजन होती रहेगी और मेरी रिवीजन से कुछ लोगों को फ़ायदा भी होगा, तो बस यही सोच के मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। बाकी आप सब लाइक करें, अगर हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, ठीक है। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।